राजधानी Luclknow में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पर्यटन विकास पर आयोजित सेमिनार का उद्घाटन किया। इस खास मौके पर सीएम ने महत्वपूर्ण पर्यटन स्थलों से जुड़ी आठ वेबसाइट का भी लोकार्पण किया। वहीं योगी ने पूर्व सरकारों पर हमला बोलते हुए कहा कि पर्यटन की दृष्टि से UP समृद्ध है, लेकिन जितने प्रयास होने चाहिए थे, उतने नहीं हुए। योगी ने साथ ही कहा कि अयोध्या में रामनवमी के अवसर पर जितनी भीड़ होती है, दुनिया के कई देशों की आबादी भी उतनी नहीं है।
पर्यटन की दृष्टि से एक बहुत समृद्ध प्रदेश है। पर्यटन की दृष्टि से इस क्षेत्र में विकास के लिए जितनी संभावनाएँ पहले से उपलब्ध हैं, उनका भरपूर उपयोग नहीं किया गया। और यही कारण है कि पर्यटन के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश को जो नंबर एक पर होना चाहिए था, वह नंबर एक पर नहीं, लेकिन प्रसन्न कुछ तो संतोष करने लायक है, नंबर दो पर अभी बना हुआ है।
लेकिन हम आधुनिकता की दौड़ में अपने प्राचीन इतिहास को भूल गए।
अयोध्या में रामनवमी के अवसर पर श्रद्धालुओं की जितनी भीड़ आती है, दुनिया के बहुत सारे देशों की उतनी आबादी नहीं होगी। यही स्थिति आप शारदीय या बासंतिक नवरात्र के अवसर पर विंध्याचल में, देवी पाटन में या शाकंभरी देवी के मंदिर में देख सकते हैं। जब आप दुनिया के इतिहास को देखते हैं तो पिछले 2000, 2500, बहुत अधिक होगा 3000 वर्षों का उनका अपना एक इतिहास है। लेकिन जब आप नैमिषारण्य की बात करते हैं तो 5000 वर्ष पहले श्रीमद् भागवत महापुराण का वाचन वहाँ पर होता है। वह प्राचीन तीर्थस्थली आज भी हमारे बीच में है, लेकिन हम सबने उसको महत्व नहीं दिया।
वहीं मुख्यमंत्री ने रामायण सर्किट के माध्यम से अयोध्या, गोवर्धन परिक्रमा, बुद्ध सर्किट, श्रावस्ती, कुशीनगर, कौशाम्बी विकसित करने की बात कही। अब देखने वाली बात यह होगी कि प्रदेश पर्यटन के मामले में नंबर दो से एक पर कब आता है। Punjab Kesari TV के लिए Luclknow से अनिल सैनी की रिपोर्ट।